आपकार साथियों कॉम्टेरिया एजुकेशन चनल पर आपका हर्विक स्वागते मम अभी नंदन जैसा कि आप जानते हैं रडबांकुरे स्टेडियम वारानसी आर्मी रिकूड्मेंट आफिस में भरती चल लए है सेना में धर्म गुरू उसके अपडेट में आपको बताना चाहता हूँ आठ दिसम्बर से लेके बारा दिसम्बर तक सेना में धर्म गुरू के फिजिकल टेस्ट होंगे जिसमें की ब्रस्पतिवार को यूपी और उत्राखंड के 375 बेर्थी सफल हुए हैं दोड़ में और दस्तावेश सत्यापन के अधार पर 375 बेर्थी पास हुए हैं जानकारी के अनुसार हम बता दें आपको कि सेना में धर्म गुरू के बर्ती हो रही है सुबा से ही उत्राखंड और उत्तर प्रदेश के विभिन जीलों के 2386 अभिहर्थियों को बुलाया गया था जिसमें से की 916 कंडिडेट सारीक दच्चता के लिए पहुंचे थे दौड और अन्य सारीक दच्चता के अधार पर 375 कंडिडेट्स को पास गोसित किया गया है रिजल्ट पास है और दस्तावेज में आधार सेच्चनिक प्रमालपत्र और अन्य प्रपत्रों की जांच की गई है तो सेना में जो दर्म गुरू बनने के इच्चु का ब्यर्थि थे वो बुलाया गया था वो दोड़े और तकरीबन 375 अब्यर्थी पहले दिन जो एरणा बांकुरे स्टेडियम के फिजिकल टेस्ट में और प्रमालपत्र सत्यापन में पास गोई बने ने जमेर है हमारे इच्चेशनल सेनल कॉम्पटेरिया पे सभी भरती समन्दित जानकारिया और लाइव क्लासेस जीयस की और मै अबस्ट के फिल जो सेनल में और लमालत में सीयस की बिवन भरती है दो कि रांगड्य करते हैं। और पूजन पाटा कारे करते हैं तो उसके लिए सेना में धर्मगुरू की बढ़ती होती है इसके लिए आपको अपने धर्म से सम्मंदित पढ़ाई करना जरूरी होता है उसी आधार पर फिर सॉर्टिंग करके रेश्टेशन होता है और उसके बाद आपको फीजिकल टेस्ट के लिए और डाकुमेंट के लिए बुला जाता है इसके बाद लिकित परिच्छा होती है उसके बाद इंटरवी होता है खिराब सेना में धर्म सिक्षक या धर्म गुरू बदबद्दित वीडियो अच्छा लग रहा हो तो वीडियो को लाइक करें और शेर करें भारी मात् इसी कबर के साथ हम धन्यवाद देते हैं आप सभी सुल्काओं का वीडियो को लाइक करते रहें शेर करते रहें और कौम टेरिया को सब्सक्राइब करें जैस्टी राम